नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant आज हजारीबाग रोजगार मेला में करेंगे शिरकत। हजारीबाग जिला मुख्यालय में प्रमंडलीय रोजगार मेला सह ऑफर लेटर वितरण समारोह 11 सितंबर को होगा। इसमें बतौर मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री Hemant सोरेन शामिल होंगे। कार्यक्रम एक बजे दिन से विनोबा भावे विश्वविद्यालय परिसर में होगा। विशिष्ट अतिथि मंत्री आलमगीर आलम होंगे। बता दें, समारोह में पाँच हजार एक सौ तिरानवे प्रशिक्षित युवाओं को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। कार्यक्रम को लेकर सदर एसडीओ विद्याभूषण समारोह स्थल पर पहुंचे। उन्होंने तैयारियों का जायजा लेते हुए कहा है कि उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के सभी सात जिलों से बड़ी संख्या में लाभुक नियुक्ति पत्र लेने आयोजन स्थल पर आएंगे। स्कूलों में हेल्थ एंड वेलनेस कार्यक्रम की हर माह होगी समीक्षा। बच्चों की जीवन शैली में स्वास्थ्य का महत्व बताने के लिए केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना हेल्थ एंड वेलनेस कार्यक्रम के संचालन के लिए सरकारी स्कूलों को अब गंभीर होना होगा। इसके लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने सभी जिलों के उपायुक्त व डीडीसी को पत्र लिखकर हर माह योजना की समीक्षा करने का निर्देश दिया है। बता दें, Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक ने पत्र में कहा है कि क्षेत्र भ्रमण में पाया गया है कि कई स्कूलों में कार्यक्रम का संचालन सही से नहीं हो रहा है। इस कार्यक्रम में प्रतिकूल प्रभाव न पड़े, इसके लिए समीक्षा की जाए। जिला स्तर पर डीसी व प्रखंड स्तर पर बीडीओ की अध्यक्षता में गठित कमेटी को मॉनिटरिंग करनी है। मालूम हो कि केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना हेल्थ एंड वेलनेस कार्यक्रम के तहत स्कूलों में हर मंगलवार व शनिवार को वेलनेस डे मनाना है। इसमें बच्चों को विभिन्न विषयों से जुड़ी गतिविधियां कराई जाती है। संगठन सशक्तिकरण कार्यक्रम की समीक्षा। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में संगठन सशक्तिकरण कार्यक्रम की समीक्षा बैठक हुई। रविवार को प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष सह सांसद गीता कोड़ा के प्रभार वाले छह जिलों Ranchi, धनबाद, बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, लातेहार और जामताड़ा में संगठन सशक्तिकरण अभियान के तहत संगठन निर्माण की समीक्षा बैठक की गई, जिसमें सांसद गीता कोड़ा के प्रभार वाले जिले के प्रभारी महासचिव, जिला अध्यक्ष और संबंधित जिला अंतर्गत पड़ने वाले विधानसभा प्रभारी मुख्य रूप से उपस्थित हुए। इस समीक्षा बैठक में Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने सभी जिला प्रभारी महासचिव और जिला अध्यक्षों से पंचायत स्तर तक संगठन निर्माण की अद्यतन जानकारी प्राप्त की है।
अवैध शराब के कारोबार में ग्यारह गिरफ्तार। उत्पाद विभाग की टीम लगातार अवैध शराब माफियाओं पर कार्रवाई कर रही है। इसी के तहत रविवार को उत्पाद विभाग की टीम ने Ranchi के धुरवा और जगन्नाथपुर के आधा दर्जन से अधिक इलाके में अवैध रूप से बनाए जा रहे शराब के अड्डे पर छापेमारी की। इस दौरान कुल ग्यारह लोगों को गिरफ्तार किया गया। सहायक उत्पाद आयुक्त के निर्देश पर इंस्पेक्टर अशोक कुमार के नेतृत्व में गठित टीम ने जगन्नाथपुर बस्ती, आदर्श नगर, सरला टोली, डैम साइट, दहू टोली, तुप्पुदाना बस्ती, पुगडू, धुरवा, गोलचक्कर आदि इलाकों में छापेमारी की। इस दौरान टीम ने न सिर्फ शराब की भट्टी को ध्वस्त किया बल्कि करीब 2000 किलो महुआ और जावा को नष्ट भी किया गया। इस कार्रवाई में आठ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के पूर्व सदस्य ने ट्रांसजेंडर को ओबीसी में शामिल करने पर उठाए सवाल। ट्रांसजेंडरों को ओबीसी में शामिल करने को लेकर हेमंत सोरेन की कैबिनेट द्वारा लिए गए निर्णय पर Jharkhand राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के पूर्व सदस्य और मूलवासी सदान मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद ने सवाल उठाया है। राजेंद्र प्रसाद ने कहा है कि ट्रांसजेंडर का मामला राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग में लंबित है। ऐसे में आयोग के मंतव्य के बिना किन्नर समाज के सदस्यों को ओबीसी में शामिल करना असंवैधानिक और ओबीसी के अधिकारों का हनन है। राजेंद्र प्रसाद ने कहा है कि सरकार अपने निर्णय पर पुनर्विचार करे, क्योंकि सरकार के इस फैसले से पिछड़ा समाज आहत हुआ है। बता दें, Ranchi के कोकर में मीडिया कर्मियों से रूबरू होते हुए राजेंद्र प्रसाद ने कहा है कि सरकार के कार्मिक विभाग के द्वारा ट्रांसजेंडर को ओबीसी में शामिल करने को लेकर राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग को एक पत्र पत्रांक चौबीस सौ तेरह बाई ग्यारह चार दो हज़ार बाईस को लिखकर आयोग से मंतव्य मांगा गया था। आईएनडीआईए दलों के निशाने पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष जगरनाथ महतो के निधन से खाली हुई डुमरी विधानसभा सीट से झामुमो प्रत्याशी के रूप में मंत्री बेबी देवी की जीत हुई है। वहीं आजसू प्रत्याशी यशोदा देवी की हार हुई है। उपचुनाव में कुल पड़े मतों का इक्यावन प्रतिशत से अधिक मत पाकर झामुमो उम्मीदवार बेबी देवी जीत दर्ज की है। उनकी जीत के बाद उत्साहित सत्ताधारी दलों के निशाने पर सुदेश महतो की जगह बाबूलाल मरांडी पर आ गए हैं। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद के साथ साथ इंडिया दलों के नेता बाबूलाल मरांडी को हार के लिए जिम्मेदार बता रहे हैं। कोई बाबूलाल मरांडी के भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष बनाने को ही एनडीए के लिए Jharkhand में अशुभ बता रहे, तो कोई उन्हें फूका हुआ कारतूस करार दे रहे हैं। डुमरी विधानसभा उपचुनाव के नतीजे एनडीए के पक्ष में नहीं आने पर बाबूलाल मरांडी पहले ही कह चुके हैं कि उनका गठबंधन एनडीए एक चुनाव हारा है, मैदान नहीं।
मंत्री चंपई सोरेन ने दुर्गा सोरेन की आदमकद प्रतिमा का अनावरण किया। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव रहे दिसोम गुरु शिबू सोरेन के बड़े पुत्र दुर्गा सोरेन की जयंती पर पार्टी नेताओं ने उन्हें याद किया। इस मौके पर Ranchi के लोवाडीह स्थित दुर्गा सोरेन चौक पर स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की आदमकद प्रतिमा का भी अनावरण किया गया। बता दें, पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा प्रतिमा का अनावरण करने का कार्यक्रम निर्धारित था, लेकिन सीएम Ranchi नहीं लौट सके, इसलिए बाद आदिवासी कल्याण मंत्री चंपई सोरेन ने स्वर्गीय दुर्गा सोरेन के प्रतिमा का अनावरण किया। इस दौरान स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की पत्नी विधायक सीता सोरेन, Jharkhand सरकार के समन्वय समिति के सदस्य विनोद पांडे, विधायक राजेश कच्छप भी उपस्थित थे। क्राइम मीटिंग में एसएसपी ने पुलिस पदाधिकारियों को पढ़ाया पाठ। Ranchi के एसएसपी चंदन सिन्हा ने जिले के पुलिस पदाधिकारियों के साथ क्राइम मीटिंग की। इस दौरान उन्होंने पुलिस पदाधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिए। एसएसपी ने सख्त लहजे में कहा है कि जमीन विवाद में पुलिस का नाम किसी हाल में नहीं आना चाहिए। साथ ही अपराध पर अंकुश लगाने का निर्देश थानेदारों को दिया है। बता दें, सीनियर एसपी का पदभार संभालने के बाद पहली बार एसएसपी चंदन सिन्हा ने Ranchi के सभी डीएसपी और थानेदार के साथ क्राइम मीटिंग की है। इस बैठक में एसएसपी ने राजधानी में सक्रिय सभी बड़े से लेकर छोटे अपराधियों पर कार्रवाई करने से लेकर जुआ, मटका और ड्रग्स कारोबारियों पर नकेल कसने का निर्देश थानेदारों को दिया है। वहीं एसएसपी ने सभी थानेदारों को किसी भी तरह के जमीन विवाद से दूर रहने की हिदायत दी है। Jharkhand में 11 सितंबर से मानसून होगा सक्रिय। Jharkhand में मानसून 11 सितंबर से फिर से सक्रिय होगा। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक 10 और 11 सितंबर को राज्य के कुछ एक इलाकों में ही बारिश की संभावना है। बता दें, Jharkhand में अभी मानसून सिस्टम थोड़ा कमजोर हुआ है। मौसम केंद्र Ranchi के अनुसार 11 सितंबर को मानसूनी सिस्टम कमजोर रहेगा। इसके बाद 12 सितंबर से एक बार फिर मानसून के सक्रिय होने का पूर्वानुमान है। इस दौरान फिर अच्छी वर्षा होने की उम्मीद है। अभी तक राज्य में सामान्य होने वाली वर्षपात आठ सौ बयासी पॉइंट दो मिलीमीटर की जगह पाँच सौ बानवे पॉइंट दो मिलीमीटर वर्षा हुई है, जो सामान्य से तैंतीस फीसदी कम है। राज्य के 24 में से चार जिले सिमडेगा, साहेबगंज, गोड्डा और पूर्वी सिंहभूम में सामान्य या सामान्य के करीब वर्षा हुई है। कांग्रेस को बनाए मजबूत राजेश ठाकुर। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में रविवार को प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष सह सांसद गीता कोड़ा के प्रभार वाले छह जिलों Ranchi, धनबाद, बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, लातेहार एवं जामताड़ा में संगठन सशक्तिकरण अभियान के तहत कमेटी निर्णय की समीक्षा बैठक संपन्न हुई। इस बैठक में इन जिलों के प्रभारी महासचिव, जिला अध्यक्ष एवं संबंधित जिला अंतर्गत विधानसभा प्रभारी मुख्य रूप से उपस्थित थे।
इस दौरान हर स्तर पर लंबित व अधूरी कमेटी का गठन कर संगठन को मजबूत करने का निर्देश दिया गया। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के संदेश को घर घर पहुंचाने को कहा गया। इसके साथ ही महंगाई, बेरोजगारी और केंद्र सरकार की जन विरोधी नीतियों का विरोध जोरदार तरीके से करने का निर्देश दिया गया है। परमवीर चक्र विजेता अब्दुल हमीद को शहादत दिवस पर श्रद्धांजलि। Jharkhand की राजधानी Ranchi के कांटाटोली समेत बोकारो के जरीडीह में परमवीर चक्र विजेता अब्दुल हमीद का शहादत दिवस मनाया गया। अंठानवे शहादत दिवस पर Ranchi में Jharkhand के मंत्री चंपई सोरेन, सांसद महुआ मांझी व सांसद विजय हांसदा समेत कई नेताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की है। बता दें, शोषण मुक्त वाहिनी द्वारा बोकारो जिले के जरीडीह में अब्दुल हमीद चौक के समक्ष परमवीर अब्दुल हमीद का शहादत दिवस मनाया गया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ईडी के समन पर निर्णय लेंगे Cm Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सुप्रीम कोर्ट में दायर रिट पिटीशन के फैसले के बाद ही पूछताछ के लिए ईडी कार्यालय में हाजिर होने के मुद्दे पर फैसला करेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से 9 सितंबर को इससे संबंधित लिखित सूचना ईडी कार्यालय को भेजी गई। मुख्यमंत्री के इस पत्र के बाद ईडी ने आगे की कार्रवाई पर तत्काल कोई फैसला नहीं किया है। ईडी ने जमीन खरीद बिक्री मामले में मुख्यमंत्री को तीसरा सम्मन भेजकर पूछताछ के लिए 9 सितंबर को हाजिर होने का निर्देश दिया था। हालांकि मुख्यमंत्री पूछताछ के लिए ईडी दफ्तर नहीं गए। वह जी ट्वेंटी समिट में राष्ट्रपति द्वारा आयोजित भोज में शामिल होने के लिए अपने दिल्ली रवाना हो गए। उनके साथ पिता सांसद शिबू सोरेन भी दिल्ली गए हुए हैं। बाबूलाल ने फिर किया सोरेन सरकार पर प्रहार। भाजपा की संकल्प यात्रा शनिवार को हजारीबाग पहुंची। यहां जिला स्कूल मैदान में आयोजित जनसभा संबोधित करते हुए कहा, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Jharkhand से हेमंत सोरेन की सरकार को हटाना है। चार वर्षों में सरकार ने चुनावी घोषणा पत्र में किए गए वादों को पूरा नहीं किया। भाजपा कार्यकर्ताओं में नई ऊर्जा की संचार संकल्प यात्रा से हो रहा है। जेएमएम कांग्रेस सरकार को हटाने के लिए संकल्प यात्रा लेकर निकले हैं। हेमंत सरकार ने जनता को दिग्भ्रमित कर सत्ता हासिल किया है। Ranchi के पंडाल में दिखेगा कथकली का प्रारूप। Ranchi में नेताजी नगर दुर्गा पूजा कमेटी कांटाटोली द्वारा इस साल भव्य पूजा का आयोजन किया जा रहा है। पंडाल, प्रतिमा निर्माण व लाइटिंग पर इस बार पूजा समिति की ओर से 18 लाख की राशि खर्च की जा रही है। इस बार पूजा पंडाल में केरल राज्य के नृत्य कथकली का प्रारूप दिखेगा। पंडाल के अंदर जहां मां की भव्य प्रतिमा लोगों को दिखेगी, वहीं पंडाल में प्रवेश करने के साथ ही अंदर की सभी प्रतिमाएं नृत्य करती दिखेंगी। वहीं पूजा पंडाल में सारे विधि विधान बंगला रीति रिवाज से होंगे। सप्तमी से लेकर दसवीं तक हर दिन मां को अलग अलग भोग दिया जाएगा। इसके अलावा हर दिन श्रद्धालुओं के बीच 500 किलो महाभोग का वितरण किया जाएगा।
लालू प्रसाद का देवघर एयरपोर्ट पर भव्य स्वागत। बिहार के पूर्व सीएम व राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव एवं उनकी पत्नी व बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी रविवार को बाबा नगरी देवघर पहुंचे। इस दौरान पार्टी के नेताओं व कार्यकर्ताओं ने देवघर एयरपोर्ट पर उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। Jharkhand के राजद नेताओं से मुलाकात के दौरान लालू प्रसाद यादव ने राज्य में संगठन को मजबूत बनाने का निर्देश दिया है। उन्होंने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा है कि देश सभी का है और सभी के लिए बना है। भाजपा भगाओ, देश बचाओ, नफरत फैलाने वाले पूरे देश में नफरत फैला रहे हैं। इस देश में नफरत फैलाने वालों को देश से भगाना है। धन्यवाद।